Hello dear students, I am Navanil Gaur from Tagore School Parbatsar and we are discussing and reading here the third lesson of science book of sixth class. यहाँ हम पढ़ने जा रहे हैं साइंस बुक का थर्ड लेसन सिक्स्थ क्लास का। We have completed two lessons and their question answers in the previous videos. पहले के वीडियो में हमने टू लेसन्स और उनके क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिए हैं and we are starting the third lesson today. और आज हम थर्ड लेसन स्टार्ट कर रहे हैं। The lesson's name is fibre to fabric, as you can look on the screen, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। This lesson's name is fibre to fabric. Fibre means रेशा, टू फैब्रिक यानी कपड़ा, कपड़े के लिए रेशे। जो भी कपड़े हम यूज करते हैं, जो भी कपड़े हमने देखे हैं, उनको फैब्रिक कहते हैं। फैब्रिक का मतलब है कपड़ा, और वो कपड़ा जिन रेशों से बना है उसको फाइबर कहते हैं। हर कपड़ा किसी न किसी धागे से बना होता है। धागा मतलब धागा नहीं यूज करेंगे अपन, रेशे से बना होता है। फैब्रिक जो होता है, कपड़ा जो होता है, वो रेशों से बना होता है, उसको फाइबर कहते हैं। तो यहाँ हम इस लेसन में पढ़ने जा रहे हैं उन रेशों के बारे में, उन फाइबर्स के बारे में जो कि फैब्रिक बनाते हैं, कपड़ा बनाते हैं। Let's start, आइए शुरू करते हैं। पहेली एंड बूझो, पहेली और बूझो ने <clears throat> वॉन यानी जीता, द फर्स्ट प्राइज पहला पुरस्कार, प्रथम पुरस्कार, इन ए साइंस क्विज, एक साइंस की विज्ञान की प्रश्नोत्तरी में कंपटीशन, साइंस क्विज कंपटीशन में, हेल्ड एट देयर स्कूल, जो उनकी स्कूल में रखा गया था। फर्स्ट प्राइज जीता उन्होंने। दे वर वेरी एक्साइटेड, वे बड़े उत्साहपूर्ण थे, उत्तेजनापूर्ण थे, उनके मन में बड़ा उत्साह था, उत्तेजना थी। एंड डिसाइडेड, और उन्होंने निश्चय किया, डिसाइड किया, to use the prize money, वो जो इनाम की जो राशि उनको मिली, प्राइज मनी जो मिली, वो यूज करने के लिए उन्होंने डिसाइड किया, टू बाई क्लॉथ्स, खरीदने के लिए कपड़े, फॉर देयर पेरेंट्स, उनके माता पिता के लिए। उन्होंने सोचा कि जो भी अपने को मनी मिली है, जो प्राइज मनी मिली है, जो पुरस्कार की राशि मिली है, वो हम उससे अपने पेरेंट्स के लिए क्लॉथ्स बाई करेंगे, यानी कपड़े खरीदेंगे।
When they सा जब उन्होंने देखा ए लार्ज वैरायटी एक बहुत बड़ी विविधता वैरायटी यानी तरह तरह के, विविधता, विविध प्रकार के। When they सा जब उन्होंने देखा ए लार्ज वेराइटी बहुत प्रकार के ऑफ़ क्लॉथ्स कपड़ों की क्लॉथ मटेरियल कपड़ों के आ, कपड़ा जो क्लॉथ मटेरियल का मतलब है मटेरियल यानी पदार्थ होता है। यहाँ क्लॉथ मटेरियल यानी कपड़ा पदार्थ यहाँ पर कपड़े का मतलब सिला हुआ कपड़ा नहीं है कपड़े के पदार्थ की बात हो रही है कपड़ा जो सिंपल कपड़ा होता है इसलिए क्लॉथ मटेरियल बोला है इसमें। जब उन्होंने बहुत बड़ी वैरायटी देखी यानी कितने ही प्रकार के कपड़े थे वहाँ पर जब बहुत बड़ी वैरायटी अलग अलग प्रकार की क्वालिटी कपड़ों की देखी उन्होंने क्लॉथ मटेरियल की देखी they got confused तो वो कंफ्यूज हो गए। कंफ्यूज हो गए वो। भ्रमित हो गए, हिंदी में अगर अपन बोलेंगे तो भ्रमित हो गए कंफ्यूज हो गए। The shopkeeper complained sorry explained the shopkeeper explained shopkeeper ने यानी दुकानदार ने एक्सप्लेन्ड यानी समझाया दैट कि सम क्लॉथ्स कुछ कपड़े और फैब्रिक्स या फैब्रिक्स कह दो चाहे क्लॉथ कह दो, कि कुछ कपड़े वर कॉटन वो सूती हैं एंड सम वर सिंथेटिक और कुछ सिंथेटिक हैं, यानी संश्लेषित हैं। सिंथेटिक का मतलब होता है जो प्राकृतिक धागों से नहीं बने होते हैं, जो कृत्रिम धागों से बने होते हैं उनको सिंथेटिक कहते हैं। हिंदी में संश्लेषित यानी जो बनाए गए हैं कृत्रिम रूप से, उनको सिंथेटिक कहते हैं। तो दुकानदार ने, शॉपकीपर ने उनको एक्सप्लेन किया, समझाया कि कुछ क्लॉथ्स या फैब्रिक्स तो कॉटन के हैं यानी सूती हैं, और कुछ सिंथेटिक हैं यानी कुछ संश्लेषित हैं। ही वॉज आल्सो हैड, उसके पास ये भी थे, क्या वो ये भी रखता था, वूलन मफलर्स यानी ऊन के मफलर एंड शॉल्स और शॉलें, ऊन के मफलर और शॉलें भी थी उसके पास। There were many silk saris as well, उसी तरह से उसके पास कई सिल्क की साड़ियां भी थी। Paheli and Boojho felt very excited, Paheli और बूझो बड़े उत्तेज उत्तेजित हुए, एक मन में कौतूहल पैदा हुआ उनके, एक्साइटेड हुए यानी उत्तेजित हुए, बड़े उनको आश्चर्य हुआ। दे टच्ड, उन्होंने टच किया, छुआ, विद टच्ड एंड फेल्ट, उन्होंने छुआ, टच किया, एंड फेल्ट और महसूस किया, दीज डिफरेंट फैब्रिक्स, इन अलग अलग कपड़ों को, फैब्रिक्स को। फाइनली अंत में दे बॉट, उन्होंने खरीदा ए वूलन मफलर, एक गरम muffler, and a cotton sari, और एक सूती साड़ी उन्होंने खरीदी। आफ्टर their visit, टू द क्लॉथ शॉप, उनकी जो क्लॉथ शॉप पर विजिट थी, यानी वो जो कपड़े की दुकान पर गए थे, उसके बाद Paheli and Boojho began to notice, Paheli और बूझो ने बिगेन यानी शुरू किया, टू नोटिस यानी ध्यान देना, उन्होंने इस बात पे ध्यान देना शुरू किया, वेरियस फैब्रिक्स, कई प्रकार के जो कपड़े थे, इन देयर सराउंडिंग्स, उनके चारों ओर, उनके चारों ओर जितने भी प्रकार के कपड़े थे, फैब्रिक्स थे, उन पर उन्होंने नोटिस करना शुरू किया, ध्यान देना शुरू किया। दे फाउंड, उन्होंने पाया, दैट बेड शीट्स की बिस्तर पर बिछाने की बेडशीट, ब्लैंकेट्स यानी कंबलें, कर्टेन्स यानी पर्दे, टेबल क्लॉथ्स यानी टेबल पर बिछाने के कपड़ा, टावल्स यानी तौलिया, एंड डस्टर्स यानी धूल झाड़, धूल उड़ाने का जो कपड़ा होता है, डस्ट हटाने का duster, were made from different kinds of fabrics, वो बने थे अलग-अलग प्रकार के फैब्रिक्स से, कपड़ों से। इवन यहाँ तक कि देयर स्कूल बैग्स, उनका जो स्कूल का बैग है, एंड द गनी बैग्स यानी बोरी, बोरी जिसको अपन कहते हैं उसको गनी बैग कहते हैं। इवन यानी यहाँ तक कि देयर स्कूल बैग्स, उनके जो स्कूल बैग्स थे और जो गनी बैग्स होता है, जो बोरी होती है, वर मेड, वो बने थे from some kind of fabric, वो भी किसी प्रकार के कपड़े से ही बने थे। दे ट्राइड, उन्होंने कोशिश की, टू आइडेंटिफाई, पहचानने की, दीज फैब्रिक्स, इन फैब्रिक्स को, एज कॉटन, इस तरह से अलग-अलग फैब्रिक्स को उन्होंने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की, किस तरह से, कॉटन, वूल, सिल्क और सिंथेटिक, इस अलग-अलग रेंज के हिसाब से, कैटेगरी के हिसाब से उन्होंने चीज़ों को आइडेंटिफाई करने की कोशिश की। Can you also identify some fabrics, क्या आप भी कुछ फैब्रिक्स को पहचानते हो कि कौन सा कपड़ा सूती है यानी कॉटन का है, कौन सा सिंथेटिक है, कौन सा ये वूल है यानी ऊनी है, कौन सा सिल्क का कपड़ा है, क्या आप भी इनको आइडेंटिफाई करते हैं? Now the point is variety in fabrics, fabrics में विविधता, कपड़ों की विविधता, कितने प्रकार के कपड़े होते हैं कपड़ों में, फैब्रिक्स में variety. Visit a nearby tailoring shop, एक पास की टेलरिंग शॉप यानी दर्जी की दुकान पर विजिट कीजिए, यानी वहां पर जाइए। कलेक्ट, इकट्ठी कीजिए। कटिंग्स यानी टुकड़ी, कतरन, वहां जो कतरनें काटी हुई पड़ी रहती है टेलर की शॉप पर। कलेक्ट कटिंग्स ऑफ फैब्रिक्स, वो जो फैब्रिक्स यानी कपड़ों की जो कटिंग्स वहाँ पड़ी रहती है उनको कलेक्ट कीजिए, इकट्ठी कीजिए। लेफ्ट ओवर आफ्टर स्टिचिंग, जो स्टिचिंग यानी सिलाई के बाद छूट गई है, लेफ्ट ओवर हो गई है, उन बची हुई कतरनों को वहाँ पर आप कलेक्ट कीजिए। फील एंड टच, फील यानी महसूस कीजिए, एंड टच यानी उनको छुइए। ईच पीस ऑफ फैब्रिक, हर कपड़े की जो कतरन है उसको आप फील कीजिए, टच कीजिए। Now try to label some of the fabrics, अब उन पर कुछ फैब्रिक्स पर ना लेबल यानी नाम लिखने की कोशिश कीजिए। एज कॉटन, जैसे कोई कॉटन का है टुकड़ा तो कॉटन लिख दिया, सिल्क है तो सिल्क लिख दिया, वूल यानी ऊनी और सिंथेटिक या जो सिंथेटिक यानी संश्लेषित यानी कृत्रिम कपड़ा होता है उसको, इस प्रकार से उनको लेबल कर दिया, नाम लिख दिया। After asking for help from the tailor, उस टेलर से कुछ हेल्प मांग मांग करके आप ऐसा कर सकते हैं। डू यू वंडर, क्या आपको आश्चर्य होता है, what these different fabrics are made of, कि ये किस प्रकार की फैब्रिक्स से बने हैं, ये जो अलग-अलग कपड़े हैं। क्या आपको ये आश्चर्यचकित होते हैं आप इस बात से कि कित, कितने प्रकार के कौन-कौन से कपड़ों से ये बने हैं। When you look at any fabric, जब आप किसी कपड़े को देखते हैं, it seems a continuous piece, तो ये एक लगातार एक चीज दिखती है, एक लगातार टुकड़ा दिखता है। जब आप किसी भी किसी भी टुकड़े को, किसी भी, किसी भी कपड़े के टुकड़े को देखते हो, फैब्रिक को देखते हो, तो it seems ये दिखता है एक कंटिन्यूअस पीस, एक लगातार टुकड़ा दिखता है ये, उसमें ब्रेक नहीं दिखता है बीच में। Now look at it closely, अब इसको एकदम पास से देखो। What do you notice, तो आपको क्या ध्यान में आएगा, क्या आप नोटिस करते हो। तो आप जब ध्यान से देखोगे तो इस तरह का दिखेगा उसमें, जैसा स्क्रीन पर दिख रहा है, इस तरह की स्ट्रक्चर दिखेगी आपको जब आप किसी कपड़े को बहुत गौर से देखोगे। एनलार्ज्ड व्यू यानी बढ़ाया हुआ ये एक दृश्य है of a piece of fabric, एक कपड़े के टुकड़े का एक एनलार्ज्ड व्यू है, यह बढ़ाया हुआ दृश्य है। तो ऐसा दिखेगा जब आप किसी को कपड़े के टुकड़े को ध्यान से देखोगे। Activity two, select a piece of cotton fabric, एक सूती कपड़े का टुकड़ा सेलेक्ट कीजिए। You labelled in activity one, वहाँ अभी एक्टिविटी वन में जो आपने नाम लिखे थे उनमें से एक आप कॉटन का टुकड़ा ले लो। Now try to find a loose thread, अब उसमें जो कोई ढीला धागा हो ना उसको ढूँढने की कोशिश करो। और यार्न, अब ये जो धागे आपको ये जो धागे दिख रहे होंगे, इसमें भी दिख रहे होंगे, ये जो आपको दिख रहे हैं ये यार्न कहेंगे इसको। ये जो दिख रहे हैं ना इनको यार्न कहते हैं, धागा, यार्न यानी धागा और फाइबर यानी रेशा।
तो ये जो अभी दिख रहे हैं वो है यार्न। तो आप कोई एक कॉटन का टुकड़ा लेकर के उसमें से आप एक कोई लूज यार्न देखो, उसमें लूज धागा देखो। Now try to find a loose thread. अब एक लूज थ्रेड और यार्न, धागा, यार्न यानी भी धागा, थ्रेड यानी भी धागा। तो लूज धागा आप देखिए इसमें at the one of the edge, edges, इसके जो किनारे हैं, एजेज यानी किनारे जो हैं उनके ऊपर कोई लूज सा धागा देखो and pull it out, pull यानी खींचो, इट आउट यानी बाहर, इसको बाहर खींचो एक धागे को। इफ नो लूज यार्न, देखो इस तरह से खींचना है, ये दिख रहा है ना इसमें। If no loose yarn are visible, अगर कोई लूज यार्न यानी कोई ढीला धागा नहीं दिखता है, विजिबल नहीं है, दिखता नहीं है, यू कैन जेंटली पुल, आप आसान जेंटली यानी एकदम नरमी से पुल वन आउट, आप आस, एक मुलायम तरीके से, नरम तरीके से पुल पुल वन आउट एक को खींच सकते हैं विद ए पिन और ए नीडल। किसी पिन या सुई से भी आप, अगर आपको ढीला नहीं दिखता है ना कोई, तो किसी पिन या सुई से भी आप एक को खींच सकते हैं। वी फाइंड, हमने पाया that a fabric is made up, कि एक फैब्रिक बनता है, एक कपड़ा बनता है ऑफ यार्न्स, धागों से, अरेंज्ड टुगेदर, जो एक दूसरे पे व्यवस्थित होते हैं। तो इस तरह से फैब्रिक बनता है। यार्न जब अरेंज्ड होते हैं टुगेदर यानी साथ में जब अरेंज्ड हो जाते हैं, जब व्यवस्थित हो जाते हैं, तो एक फैब्रिक बनता है। What are these yarns made of, ये यार्न्स किससे बनते हैं? भाई अपन ने ये तो देख लिया कि फैब्रिक किससे बनता है, फैब्रिक बनता है यार्न से यानी धागों से, लेकिन ये धागा किससे बन रहा है, ये यार्न किससे बनता है, तो इसके और अंदर जाना पड़ेगा। अब ये बनता है फाइबर से, यानी फैब्रिक यानी कपड़ा तो बनता है यार्न से, धागे से, और यार्न बनता है फाइबर से। यानी फैब्रिक, अब, अब आप यार्न को निकाल लोगे ना एक धागे को, उसको और थोड़ा सा आप और उसको है ना हिलाओगे, ढीला करोगे, तो उसमें से और पतले पतले बारीक रेशे निकलेंगे, और पतले पतले है ना लड़े निकलेगी। उसके लिए सही शब्द स्प्लिटिंग आएगा अभी, स्प्लिट यानी लड़ निकलेगी पतली पतली धागे में से भी। तो यहाँ पर बात हो रही है कि जो यार्न है जिससे फैब-, फैब्रिक बनता है वो किससे बनता है, तो यहाँ एक्टिविटी थ्री है। टेक आउट ए यार्न, एक यार्न को यानी एक धागे को बाहर लीजिए, from a piece of cotton fabric, एक कॉटन फैब्रिक यानी सूती कपड़े के टुकड़े से एक यार्न को आप बाहर लीजिए।
Place the yarn, place the piece of yarn, उस यार्न यानी धागे के टुकड़े को रखिए ऑन द टेबल. देखो इसने रखा है यहाँ पर, चित्र में दिख रहा होगा, you can look on in the figure, figure में देख सकते हैं आप, इस तरह से रखना है उसको, यार्न को। Place the piece of yarn on the table, now press one end of the yarn with your thumb. इसका जो एक एंड है, एक सिरा जो है, उसको अपने थंब यानी अंगूठे से उसको प्रेस करो या दबाओ। एक सिरा तो अंगूठे से प्रेस कर दिया, दबा दिया। Scratch the other end of the yarn, scratch यानी खरोंचो उसको। स्क्रैच द अदर एंड, एक एंड तो एक ही, एक सिरा तो आपने दबा दिया अंगूठे से, दूसरा जो सिरा है उसको आपने स्क्रैच किया यानी उसको खरोंचा। विद योर नेल, नाखून से आपके, एज शोन इन फिगर 3.4। ये जो शो अभी फिगर 3.4 में दिख रहा है ना, इस तरह से एक सिरा तो, एक एंड तो आपने थंब से प्रेस कर लिया और सेकंड नेल से आप उसको स्क्रैच करेंगे, खरोंचेंगे। डू यू फाइंड, क्या आप पाते हैं, दैट एट दिस एंड, ये जो दूसरा वाला एंड है जहां आपने खरोंचा है, द यार्न स्प्लिट्स अप, ये, ये जो यार्न है ये खुल जाता है इनटू थिन स्ट्रैंड्स, पतली लड़ियों में। ये जो यार्न है और पतली लड़ियों में खुल जाएगा, स्प्लिट्स यानी खुल जाएगा, विभाजित हो जाएगा थिन स्ट्रैंड्स में, पतली लड़ियों में। ये दिख रहा है आपको, yarn split up into the thin strands, ये यार्न जो है ना वो भी पतली लड़ियों में खुल गया है। यू माइट हैव ऑब्जर्व्ड, आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा, समथिंग सिमिलर, आपने इस तरह, आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा समथिंग सिमिलर, कुछ इसी तरह का, when you try to thread a needle, जब आप किसी नीडल को यानी किसी सुई के अंदर धागा डालने की कोशिश करते हैं तब भी आपने ऐसा महसूस किया होगा। मैनी ए टाइम, कई बार, the end of the thread, जो थ्रेड यानी धागे का जो एंड होता है, जो सिरा होता है, इज सेपरेटेड, वो अलग हो जाता है, into a few thin strands, पतली पतली लड़ियों में। दिस मेक्स इट डिफिकल्ट, और इसके कारण से कठिन हो जाता है, टू पास द थ्रेड, उस धागे को पास करना, through the eye of the needle, उस नीडल की जो आई होती है, नीडल की जो, अ, जहां से धागा पिरोना होता है, उस आई बोले हैं, बोल रहे हैं अब, अभी उसको वहां पर, तो उस नीडल की आई में से उसको पास करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो थ्रेड होता है वो, अ, खुल जाता है, सेपरेट हो जाता है थिन स्ट्रैंड्स में, पतली लड़ियों में। द थिन स्ट्रैंड्स, ये जो पतली लड़ियां हैं ऑफ थ्रेड, धागे की, दैट वी सी, जो हम देखते हैं, आर मेड अप, ये बनी है ऑफ स्टिल थिनर स्ट्रैंड्स, ये पतली लड़ियां भी और अभी और ज्यादा थिनर स्ट्रैंड्स और पतली लड़ियों से बनी हैं, कॉल्ड फाइबर्स, उसको फाइबर कहते हैं।
तो यहाँ पर हम लोग ये जो लेसन का नेम है फाइबर टू फैब्रिक, कपड़े के लिए फाइबर। तो यहाँ अभी अपन ने एक टर्म क्लियर की है कि फाइबर क्या होता है। फैब्रिक यानी कपड़ा, कपड़ा किससे बना? तो यार्न से, यार्न से बना। और उसके बाद में यार्न किससे बना? तो वो बना है फाइबर से। ऐसा अपन ने अभी तक स्टडी किया है। Students, we have studied today up to this line called fibre, यहाँ तक हमने पढ़ा है। We will study the next part of this lesson in next video. Till that, bye bye.